भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि 29 अगस्त को मध्य रात्रि एक बजकर उन्नीस मिनट पर शुरू हो रही है। वहीं इस तिथि का समापन 30 अगस्त को मध्य रात्रि एक बजकर सैंतीस मिनट पर होने जा रहा है। ऐसे में उद्या तिथि के अनुसार अजा एकादशी का व्रत गुरुवार 29 अगस्त को रखा जाएगा। हिंदू कैलेंडर के अनुसार अजा एकादशी व्रत का पारण काल 30 अगस्त शुक्रवार को सुबह सात बजकर उनचास मिनट से आठ बजकर इकतीस मिनट बजे तक है। इस प्रकार व्रत का पारण करने की कुल अवधि कुल बयालीस मिनट है। Please like and subscribe. इस बार की अजा एकादशी के दिन दो सर्वश्रेष्ठ शुभ योगों का निर्माण होने जा रहा है। पहले शुभ योग और फिर सिद्धि योग का निर्माण होगा। इसके अलावा सर्वार्थ सिद्धि योग 30 अगस्त को शाम को शुरू होगा। पहला शुभ योग या सिद्धि योग सुबह से शाम छह बजकर अठारह मिनट तक है। इस बीच दूसरा योग सर्वार्थ सिद्धि योग 30 अगस्त को शाम चार बजकर उनतालीस मिनट बजे से अगले दिन सुबह पाँच बजकर अट्ठावन मिनट बजे तक रहेगा। ये दोनों ही योग पूजा पाठ के लिए अति उत्तम हैं। इन योगों में आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको मनचाहा फायदा देखने को मिलेगा। कोई भी नया कार्य शुरू करने के लिए ये समय बहुत शुभ है। इस दौरान आप जो कार्य करेंगे वे सफल सिद्ध हो सकते हैं। व्रत के दिन आर्द्रा नक्षत्र सुबह से शाम चार बजकर उनतालीस मिनट तक है। Please like and subscribe to support.